जी हाँ 15 August Speach 2022। दोस्तों बता दें कि अगर आप भी 15 अगस्त यानी कि स्वतंत्रता दिवस पर भाषण देना चाहते हैं तो आज मैं आपको इस वीडियो में 15 अगस्त यानी कि स्वतंत्रता दिवस पर एक अच्छा भाषण बताऊंगा, जिसे आप अपने स्कूल, कॉलेज या किसी भी सरकारी दफ्तर में बोल सकते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा कि हमारा 15 अगस्त बहुत ही ज्यादा करीब आ चुका है और आपको 15 अगस्त पर भाषण देने के लिए एक अच्छा खासा आपको भाषण तैयार करना होगा। तो मैं आज आपको इस वीडियो में एक अच्छा और बहुत ही सुंदर भाषण सुनाऊंगा, जिसे आप अपने स्कूल, कॉलेज या किसी भी जगह पर बहुत ही सिंपल तरीके से बोल सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने भाषण देने वाली जगह पर जाना होगा और वहां पर जाकर के आपको सबसे पहले क्या बोलना है, तो सबसे पहले आपको बोलना है कि सभा में उपस्थित सभी लोगों का मेरा नमस्कार। और इसके बाद आगे बोलना है कि आज हम इस सभा में देश की आजादी के छिहत्तरवें वर्षगांठ को मनाने के लिए जुटे हैं और यह दिन हम सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास है। और इसके बाद आगे बोलना है कि आज के भारत को आजाद हुए 75 साल पूरे हो गए हैं, जिसे पूरा देश आजादी के अमृत महोत्सव के तौर पर मना रहा है। यानी कि जहां जहां पर आपको फुल स्टॉप दिख रहा है वहां पर आपको भी फुल स्टॉप यानी कि थोड़ा सा आपको रुक जाना है। उसके बाद आगे बोलना है कि इस पावन अवसर पर उन सभी स्वतंत्रता सेनानियों को याद करेंगे जिन्होंने देश की आजादी के लिए अपने प्राण की कुर्बानी दे दी। और इसके बाद आगे आपको कहना है कि इन कुर्बानियों की दौलत की हमें ब्रिटिश शासन से सैकड़ों साल बाद आजादी मिली। और इसके बाद फुल स्टॉप होने के बाद आगे आपको कहना है कि दोस्तों आज हम जिस तिरंगे की छांव में खड़े हैं वो हमें जीवन जीने के सही तरीके सिखाता है। और इसके बाद आगे कहना है कि इस तिरंगे में सबसे ऊपर दिखने वाला केसरिया रंग देश की ताकत और साहस का प्रतीक है। और इसके बाद आगे कहना है कि वही बीच में सफेद शांति का प्रतीक है। और इसके बाद आगे बोलना है कि सद्भावना और सभी धर्मों का सम्मान करना सिखाता है। और इसके बाद आपको फुल स्टॉप होने के बाद आपको आगे बोलना है तिरंगे के सबसे निचली पट्टी पर हरा रंग देश के विकास और समृद्धि का प्रतीक है। और इसके बाद आगे आपको फिर से बोलना है कि झंडे के बीच में बना अशोक चक्र हमें निरंतर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। और फिर आपको फुल स्टॉप होने के बाद आपको बोलना है कि भारत की संस्कृति को उसके झंडे में देखा जा सकता है। यानी कि इतना आपको बोलने के बाद फिर से आपको नेक्स्ट पैराग्राफ पे आ जाना है और आपको बोलना है कि साथियों हर भारतवासियों के लिए उसका देश सबसे पहले आना चाहिए। और फिर आगे बोलना है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, यहाँ की संस्कृति और सभ्यता को हमें नमन करना चाहिए। और इसके बाद आगे आपको बोलना है कि आइए इस शुभ अवसर पर राष्ट्र निर्माण, देश के विकास और सम्मान बनाए रखने का संकल्प लेते हैं। और फिर आपको इसके बाद अगली लाइन बोलनी है कि स्वतंत्रता दिवस के इस पावन पर्व पर आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं।
और फिर दोस्तों आपको इसके बाद आपको लास्ट लाइन बोलनी है कि आइए पूरे ताकत के साथ बोले भारत माता की जय, जय हिंद जय भारत। यानी कि इतना बोलने के बाद आपको ये लाइन बोल लेनी है लास्ट में जो आपका जय हिंद जय भारत है, उसके बाद इतना बोलने के बाद आपको पुनः अपने स्थान पर वापस चले जाना है। तो ये हमारे 15 अगस्त 2022 पर एक बहुत ही शानदार भाषण था जो मैं आपको पूरा भाषण सुना चुका हूं। अगर आपके मन में इस भाषण से रिगार्डिंग कोई भी डाउट या कोई भी सवाल या जवाब है तो वो आप हमें इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।